हम ब्रम्ह चार निरोप की भगतों कथा सुनाते हैं, आवन कथा सुनाते हैं दूजी नवराती में मा को पूझे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम ब्रम्ह चार निरोप की भगतों कथा सुनाते हैं, आवन कथा सुनाते हैं दूजी नव राती में इमा को भूजी जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है वांखी क्रिपापा भगतों को लगाई पाई ब्रम्ह चारणी का मतलब तो सब की चारणी ये है भगतों को अपनी माता ये पारतारणी है राजा दक्ष के घर पे पूर्व जन में हुआ इनका भोले नाथ की संकिया था माता सतीने ब्याद लेकिन दक्ष नियक्य में कर दिया भोले का अपमान हवन कुंड में कुद के दे दी माता सतीने जाद फिर तो ही माले के घर में ये पुत्री बन आई पार्वति गौरा और शेल की पुत्री कहलाई दर्शन करके इनके नारद चले हैं आते हैं पावन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मी मा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार नारद जी ने आकर के माता को किया नामन बोली माता मुनिवर क्या है आने का कारण नारायन नारायन करवों लगी है फिर मुस्का ने बोले क्या बतलाओं माँ आप तो सब कुछ जाने जानता हूं मैं शिव शंकर को आपने वरना है बड़ा कठिन तप लेकिन इसके लिए तो करना है करकी घोर तपस्या आप शिव शंकर को पाओं तब का चरण करने वाली माता के है लाओं इतना कहकर नारद जी तो लोते हैं आन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मीमा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की की पापा भगतों को लगाई पार इनको पिता को हो गई इनकी ब्याह की जिनता पारबती का खोजन वर एक पंडित को भेजा दसों दिशाओं में वो पंडित घूम के आया है योग वर फिर पारबती के लिए न पाया है बोली पारबती है पंडित जाओ तुम के लाश शिवशंकर है मेरावर जो करता वही निवास कहने से गोरा की पंडित है के लाश पे आए देखा के एक योगी बेठा वहां पे द्यान लगाए देखके बुढ़े बाबा को पंडित घवराते हैं पावन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मीमा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार फिर पंडित ने जाकर के हैं शिव को की आनामन बोले शिव है पंडित बतलाओ आने का कारण बोला पंडित राजहि माले की यहां से आया पुत्री पारबती का ब्याँ है आप से करना चाहां जिद है पारबती की ब्याँ आप से करना है पड़ा घोर तब पड़ जाए चाहे उनको करना है बैठ गई है तब करने जब तक आप ना माने अंतर यामी हो खुद भोले आप तो सब कुछ जाने अब माता की तप की कहानी तुम ही सुनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मी मा को बोजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार जानती थी मा गोरा वो शिवनाए से मानेंगे इसलिए वो करनित पर स्या गई है जंगल में बैठ गई वो ध्यान लगाकर शिव ही शिव ध्याए कई हजारों बरशों तक वस कंद मूल फल खाए कंद मूल फल छोड़ दिये फिर खाए पत्ते बे मा की महिमा मा ये जाने कैसा जब है खे पेड से तोटी सूखे पत्ते खाने लगी है माता घोर तपस्या इनके जैसे कौन है कर पाता देखके ब्रम्हा विष्णू चिन्तामी पड़ जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मीमा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार सूखी पत्ते खाने से पड़ा इनका नाम अपर्णा ठान लिया था माने बस शिव को ही है वरना ऐसा घोर तप करने से हुई इनकी काय जय जय रही अटल अपने नेश पे रही घोर तप कर फिर तो माने खाना छोड़ दे सूखे पत्ते भी बोले ब्रह्मह विश्णोई संभो है आपसे ही ऐसी घोर तपस्याज तक कोई ना कर पाया ब्रह्मह चारणी नाम मात का तब ही है कहलाया भोले रात को हम बिवाह के लिए मनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मीमा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की की पापा भगतों को लगाई पार है मा की की पापा भगतों को लगाई पार हुई तपस्याज पूरी आपकी लोट के घर जाओ है वरदान की शिवशंकर को पती रूप में पाओ फिर दोनों आई के लाशिप शिवशंकर को मनाने भोले तो भोले हैं इनकी माया यही है जाने खत्म हुआ है भोले अब तो बरसों का इंतजार करो भ्याहब पारवती से हो जग का ओधार कहने लगे के भोले जैसी आपकी एक्षा आग्या आपकी सपने में भी ताल नहीं सकता ब्रम्हा विश्नों की कहने से मान वो जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं तूजी नवराती मीमा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार है मा की क्रिपापा भगतों को लगाई पार ब्रम्हचार निरूप मिमाने ऐसा किया है तब इस स्रिष्टी में ऐसी तपस्या किसी ने ना किया तपका चरण करने वाली ये ही माता है ब्रम्हचार निरूप का जो भी ध्यान लगाता है त्याग और तप में लगता मन उनका भटके ना कथिना आई जो कुछ आए तो शक्ति देती मान दूजी नव राते में इनकी रूप कुध्याते हैं शक्ति दाइनी माता से वो शक्ति पाते हैं शक्ति पत्सी अपने मन को न भटकाते हैं आवन कथा सुनाते हैं तूजी नव राती में मा को पूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं है मा की की पापा भगतों को लगाई पार है मा की की पापा भगतों को लगाई पार अपनी हर एक जन्म मिमाने शिव को ही पाया कभी सती कभी पारबती का रोप है बनाया आदिशक्ती है मा जग को तारने वाली यही शारदा यही लक्षमी और यही है काली नव रात्रों में नव दुरगा की पूझा की जाती दुजी रोप में माता ब्रम्ह चारणी कहलाती बाई अंग बिराजी शिव की करती शीर सवारी भगतों को हर एक रोप में लगती मा बड़ी प्यारी धन्य भाग भगतों की दर्शन सी हो जाती है आमन कथा सुनाती है तुजी नव राती मी मा को पूझे जाती है हम कथा सुनाती है है मा की की पापा भगतों को लगाई पाप